पवित्र शिरिमत भागवत गीता, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाईविल, पवित्र गुरुगरंत साहेब, पवित्र कभीर साहेब की वानी में छुपे हुए गुण रहस्य, अर्थात, तत्व को जानने के लिए कृप्या अवश्य सुनिये, जगत गुरुत तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन, तो सभी सेठों ने कहा, दामुदर आप खामोज क्यों बैठे हो, आपको डर नहीं लग रहा, आप भी अपने भगवान, अपने कबीर जी से अरज करो, अपनी जान रख्षा की, दामुदर सेठ कहने लगया, मेरा तो गुरुजी गृरीब सा है, और बोदा सा अदमी है, और तुम्हारे भगवान कोई पाड ठा रहा है, कोई गोवर्दन उठा रहा है, अर इतने तगडे भगवाना की आड़ मेरी भी जान बच जाएगी, आप प्रार्थना करी रहे हो, इन भगवानों से तो ये रोक देंगे थरे सबुद्री तुफान को, और मुझे कैचनता फिर, आपको इतने तगडे तगडे भगवान रहे, तब वो सेठ कहने लगे, दामो दर, ना सो गया बात का, इमजाक मत ना करे, आप भी अरज करके देख लिए हो सकता, ना जाने भगवान किसकी प अंगडाओगे, मन दुर्गा से कह दिया था, इसलिए तो मुझे उंधरी तूफान रुख गया तो बाद मन नंबर बनाओगे, अगसेट जी, अब मजाक ना करे, कती देख ना सो गया, मर गये कती, कुछ अरज कर ले नहीं विदा तुम बैठो, वो बैठा तके जा था था दामोदर सेट ने कहा है परमात्मा, और दामोदर सेट परमात्मा कबीर जी की, क्योंकि उन पंद्रा बीच दिन सत्संग सुने थे, जगह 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 जा करके, रोगों से उनकी कहान कथाएं सुनी थी, कोई कह था मेरा ऐसा सुख हो गया, मेरा ऐसा सुख हो गया, मेरा बे तो इसलिए उसका नाम कबीर दर लिया था उनोंने रख दिया था तो कहने लगया है परमात्मा हो सकता इस निच के ऐसे पापकरम हो के इस कुछ ते आली मौत ही मरना था लेकिन इस दुस्ट में कोई ऐसी इस निच आत्मा में कोई ऐसे जो है तुरुटी आई होगी के आप मेरी मदद नहीं कर पा रहे यह परभू मैंने आपके बहुत गुनगा दिये निका गए और मुझ दुस्ट के कारण परमात्मा आपकी वेज़ दी होगी यह परभू आद रख से लज़ा रख लो अपने अदास की और फिर कहीं मार दियो मुझे नो अगजेक्शन नो कहकर बेहुस हो गया हर्दे से पुकार करके और इतनी लोगों के दृष्टी में तो ऐसे गिर गया इतने में क्या होता है कि वो तुफान जैसे यूँ खड़ा था उपर को एक दम नो देखते देखते जैसे चाड़ा बैठ जाक रहे बिल्कुल सांत होगा को नो डिस्टर्बेंस कहीं भी कोई लहर भी तेज नहीं रही समुदर की और इतना सांत समुदर हो गया तो सभी ने उसके मुँपर छीटे चाटे पानी के मारे वो सचेत किया और दम दर को उठा का उपर ने गो दीमर जै बोलो दा मुदर की जै हो दा मुदर वगत की नोवला नावाई जै बोलो बंदी छोड कबीर की उसक परमपता की जै बोलो जिसने आकर के हमने पराणों की रक्षा की है तो सारे सेठने बोले हम तो आपके गुरु जी के नाम लेवाएंगे हम तो उसी के सरनों में चलेंगे और उफदेस लेंगे हम तो आज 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 कहा करते वा सकती तरे गुरु देव में आज जारी दीखी पुनातमाओ उसी रात्री में प्रमात्मावा सत्संग कर रहे थे कभीर प्रमिश्वर और ये सर्दियों के जिन थे ऐसे ही एक भगत के घर में सत्संग कर रहे थे और आसपास क्योंकि ऐसी आसपास लगा होता था थोड़े से उंचे से तकत पैस आसपास भगत बैठे होते थे इसे पचास साथ भक्त बैट कर सत्सिंग सुन रहे थे प्रमात्मा सबदगा रहे थे परवचन कर रहे थे और ऐसे अपने ऐसे करके बाला मल कर रहे इसे नू करके और नू आथ मार दिया चिट्टे से तो पानी की बूंदें लगी आस पास बेठे भगतों के तो वो भगत बोले खुर्दे आपका पसिन्य आगे दिखे जो बहुत रपो कमेने पसिन्य आगे नाला को लाजी और क्या हो गया के भाई दामोदर सेथ नहीं था वो अपना भगते बाई लाजी हकां जी बाई उसका जाज डूबबय था और उसका जाज बचा काया हूं वहां समुंदर में जाना पड़ गया इस पर कै ये पानी सा लाग गया था इसना इसलिए मूँ माँ पूछा है बाई और तो वो भगत नो सोचे महाराजी तो निरे को कोड पेले जूठ बोलते हैं यहां वैठे मारा गया और नुके कादीत बगवान गुरुदेव कतिये जूठ बोलते हैं मन मन में उनके मन में गंदापन था आला कि वह इतना ग्यान और विचार भी सुनते थे यह मन की खोटी बान है कोई न कोई दोस गुरुदेव में काड़े लिए है निकाल ही लेता है तो उन नाला कि आ गया ऐसे मन में खोट आ गया और वो सोचने लगे अक गुरुदी हमारे सामने बैठे हैं अन्यों के दामोद्र का धाज ग्रूपे था वहां जाक आया हुआ है वो तो बात गई आई हुई है कुछ दिन के बाद फिर सत्संग हो रहा था उस रातरी के समय और वो दो चार दिन के बाद वो जाज के यातरी आए वो घर पर पहुँचे कहां कबीर जी के घर पर गए जोफडी पर वहाँ पता चला कि वह तो वहाँ सत्संग कर रहे हैं अब उस सत्संग में वही उस कासी के जितने भी सोपचास स्यस्ते प्रमात्मा के नियाई थे वह सारे बैठे सत्संग सुन रहे दो-चार नय भक्त भी आई हुए थे और सत्संग चल रहा था और वही जो मन में खोट था वो विक्ती भी वो सरदालों भी विद्दमान थे कि गुरु जी ता उस तन जूट बोल रहे थे एक दिन दकती जूट बोल दी कि दाम उदर का जहाज बचाका आया हूं इसलिए पानिक में बाल बूड बीजगे थे वो ने चोड़े हैं उदर पर मातमा सत्संग कर रहे थे और वो कबीर जी की जहुफडी पर जाकर के वो सारे सेथ बीस तीस पचास जितने थे ने वो लेवाई पाच्छा घर जावांगे पहले गुर्देव के सरना में गिरेंगे उनके कारणा जो मारा जीवन मिला हुआ है कबीर जी की जहुफडी पर गए वहां नहीं मिले तो पता चले हमां सत्संग कर रहे हैं वहां पहुँच गए और बाहर खड़े हो कै जैहो बंदी छोड की जैहो कबीर साहिब की जैहो कबीर साहिब की अब वही नहीं कहा करें जिसने जैन बची लाखों पाए जैव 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 कारवार करें परमातमा बोले वही पता करी हो वहार के सोर हो रहा है तो एक दो भंगत जाकर देख कर आया वो दामोदर को पैचानते थे क्योंकि वो भगत था और पंद्रावीस तिन सत्संग सुनकर गया हुआ था आता जाता रहता था तो उन्होंने कहा जाकर कि क्या बात है भाई कैसे आए हो दामोदर को पैचान लिया उन सर्भगतों ने कहा सेथ जी आज़ो कैसे क्या बात है भाई का हम गुरुदी से मिलेंगे और सारे सेथ नाम लेंगे और ये सारे सेथ मेरे साथ आया भगत गुरुदी से बात करा मिलना चाहते है भगतों आकर कहा गुरुदे वो दामोदर सेथ नहीं है अपना लाला जी अकान जी उसके गिल गड़े और लाला जी आए हैं बगत आए हैं और सारी नाम लेंड की कहें पता नहीं के बाद साथ की जय जय कार करें बला बला लो के बात है नाम लेंगे तो बहुत अच्छी बात है हम तो उपदेश देने के लिए तो सारा प्रेतन कर रहे हैं वह सारे पीश-टीस-चारीस लाला जी आए और ए गुरुदेव यह बगवान आप तर सचमुझ बगवान हो यह प्रमात्मा अपना हमारी प्राणों की रिक्षा की यह बगवान है प्रमात्मा आपके दिये दिन है प्रमात्मा चाहते थे के यह अपने मुझ तक कह देना न आपकाना झो नुगम खोट ला रहे थे कैने है कैनदे बात होगी बटाओ तो मन न न पता क्या बात है कैसे क्या हुई भई कैसे गटना हुई बताईयो तो खड़या हो कब बताना लागिए सारी कार्णी बताईयो बगवान हमने माफ कर दो हम आपके बगद के बहुत मज़ा करया करते हैं हमने बुन्डी आच्छी भी कई पर यह नराज कती नहीं हुआ हमने जो नाकेन की बाते हैं इसको कही है और हम उन बगवानों को सक्ती साली मानते थे और ऐसे ऐसे सारी कार्णी बताई हे गुरुदेव, हे माराजी हम कती आपकी दिया से आपने इनकी अरद सुनी और हमारे जीवन रक्षा हुई ऐसे ऐसे उस रातरी में यो जहाज डूब रहा था सुमद्री तूपान आगया था आपका भगता आपको परार्थना करके और अचेत हो गया था आपका इतना लीन हो गया इसने ऐसी आत्मा से पुकार की और प्रमात्मा अपने जाका और डूबता जाज बचाया हमारा ना तो नास हो गया था सारे डंडोत परनाम करें और पढ़ गे वहां प्रमात्मा के चर्णों में बच्चे भी रुपा लग भी तब उन आलाएक जो बैठे थे से सरोज सत्संग सुना गुर्देव को विस्वास नहीं था उनके भी कान खड़े वे उन अभी माफी माँगी है बगवान अभी पाप्पी आत्मा है हमारे से भी गलती हो गी हमने तुस्तिन आपकी बात को मजाक मटार दिया था और सचमुच ये तो आप परमात्मा बोले वाई सो सल्ची दर हम करें अपने जनके काज कहते हैं जब मारा भगत पे छोड़ी होई तो मारा नाम ना लेवाई कोई जब मारा भगत कहार होगी ता हमारा नाम कोण लेगा और ये तब तो तुमारे मन के खोट को देखकर मने दर्ड करने के लिए अईसे किया था ना तो हम तो लाखों एक दिन में करोड स्रीद्हरन करके ना जाने कहा कहा जा सकते हैं यहां से जाने की जुरूर्त नहीं थी मज़े तो के ऋने का भाव یہ पुन्यात्माओ समर्थ का सरनाग हो रंग होरी हो बाई का देना हो ऐकाज राम रंग हो री हो बो सत्गुर्देव की जै रए नल नील यतन कर हार तब सत्गुरु से करीपुकार रए नल नील यतन कर हार तब सत्गुरु से करीपुकार जासत तरे खाल लखी अपार सिंदू पैसे लात राने वाले जासत तरे खाल लखी अपार सिंदू पैसे लात राने वाले धन दन सत गुरुसत कबीर भगत की पीड मिटाने वाले दन दन सत गुरुसत कबीर भगत की पीड मिटाने वाले भगत की पीड मिटाने वाले दन दन सत गुरुसत कबीर भगत की पीर मिटाने वाले डशी सरपने जब जाप पुकारी इंद्रमती अकुलाए आपने तुरंत करी सहाय ब्यरूली मंत्र सुनायने वाले दन दन सत्गुर्सेत कभीर भगत की दामोद्र सेठ के होँते अकाज अरज करी थी डूबता देख जहाज दा मोदर सेठ के हों थे अकाज अर्ज करी डूबता देख जहाज लाज मेरी रखियो गरीब नवाज समुदर से पार लंगाने वाले धन धन सत गर सत कबीर भगत की पीड में ताने वाले भगत की पीड में ताने वाले धन धन सत गर सत कबीर भगत की पीड में ताने वाले कहे करे जोड दीन ध्रम दास दरस दे पूरण करियो आश कहे करे जोड़ दीन ध्रम दास दरस दे पूरण करियो आश मेटियो जनम मरन की तरास सैत्य पद प्राप्त कराइने वाड़े वेटियो जनम मरन की तरास सैत्य पद प्राप्त कराने वाले धन धन सत्गुरुसत कबीर भगत की भगत की पीर मिटाने वाले भगत की पीर मिटाने वाले दन दन सत्गुरुसत कभीर भगत की पीर मिटाने वाले कहे करे जोड दीन ध्रमदास दर्स दे पूरण करियो आस कहे करे जोड दीन ध्रमदास दर्स दे पूरण करियो आस मेटियो जनम मरन की तरास सहत पद प्राप्त कराने वाले धन धन सत्गुरु सत कभीर भगत की पीड मिटाने वाले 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 धन धन सत्गुरु सत कभीर भगत की पीड मिटाने वाले सत्गुरु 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 भगत की पीड मिटाने वाले सत् कर जोरूं विनती करूं, दरूं चरण परशीष, गुरुराम देवानंद जी महाराज ने दियो नाम बक्षीष, कोटी कोटी से जिदा करूं, कोटी कोटी परणां, चरण कमल में राखियों, मैं बांदी जाम गुलां, अवगोन किये तो बोहत किये, करत नमनी आरे, बांवें बंदा बक्ष दियो, बांवें गर्दन उतार, अवगोन मेरे बाप जी, बक्सो ग्रीब न्यवाज। जो मैं पूत कपूत हूँ, बहर पता कूलांज। मैं अपरादी जनम का, नकसक बरे विकार, तुम दाता दुख बंजना, मेरी करोशवार। गुरु जी तुम ना भूली हो, चाहे लाखे लोग मिल जाएं। अमसे तुमको बहुत हूँ, तुमसे हमको नाही, तुमरे विसारे क्या बने। मैं किस की सरण में जाऊं। उसी वे विरंच मुनिनार दा, तिन के हर्द न समां। बंदी छोड दयाल जी, तुम तक हमरी दोडे। जैसे काग जहाज का, सोजत और न ठोरी। सब पदवी के मूल हैं, सकल सधी हैं तीरी। दास गरीब सत पूर से भजो, अवगत कला कबीर। परम्पिता परमात्मा, सारी श्रिष्टी के रचन हार कुल मालिक। कबीर देव, कबीर परभू, अल्ला कबीर, स्विम ही आकर के इस काल के जाल को समझाते हैं, और काल के लोक में कस्ट उठा रही पुन्यात्माओं को, अपने निजघर की ख़बर, जानकारी, स्विम ही परदान करते हैं। परमात्मा आदरनी नानक साहिब जी से मिले, उनको समझाया कि जब से हमसे बिछड़े वाई, अपनी प्यारी आत्मा के साथ परमात्मा ऐसे फिरता रहता है। लेकिन हम इस काल के लोक में आकर के, इस माया के नसे में, माया करूपी भांग के नसे में हम अपने पिता को नहीं पैचान पाते हैं। और जो हमें भांग पिलाते हैं, नसा कराते हैं, उन्हीं को हम अपने निजी मित्र मानते हैं, जो हमारे सत्तरू होते हैं। तो जब श्री नानक साहिब जी को प्रमातमा कर मिले उनसे गोश्ट की इतारत ग्यान से प्रीचित करवाए तब कहा था कि साथ हजार भल जनम तब पाए जब से हम से भिछडे वाई और साथ हजार भल जनम तुम पाई कहते हैं जब से तुम हम से भिछड़ कर आए हो सत लोग से साथ हजार जनम तो आपके बहुत ही अच्छी अच्छे यानि उच्छ पोस्ट को प्राप्त हो जैसे सत्योग में राजा अम्ब्रीज थे त्रेता युग में वही पुन्य आत्मा राजा जनक हुए जिन्होंने सुखदेव जैसे महरिसी जी को भी अपनी सरन में लेकर उसको स्वर्ग तक जाने की टिकट बनाई अर्था तो उसको युग बनाया और फिर श्री नानक रूप में जनम हुआ कहते हैं ऐसे ऐसी अच्छी आत्माओं के जनम भी तेरे साथ हजार हो चुके जब से हमसे बिछड़े भाई और साथ हजार भल जनम तुम पाई और अन्य जनम असंखो गुंती नहीं अन्य जनम असंख कुवाए और सत्मारंग नहीं काहु पाई वो पर्मात्मा पूर्ण ब्रम यहां परतेक युग में आते हैं और परतेक युग में अपनी अम्रत मानी वो सवसंवेद का ग्यान परदान करके और एक जीवन तो वो पूर्ण रूप से लीला करके जाते हैं उसमें परतेक मरियादाएं परतेक परकार के फावल पॉइंट्स जो बक्ती बाधक होते हैं उनका भी वो एक उधारन पेश करके जाते हैं परमात्मा जब आते हैं उसमें काल के द्वारा भरमित ये संत रिसी महरिसी सास्तर विरुद ग्यान का बहुत जबरदस्त डोल पीट चुके होते हैं जन जन को रंग रखा होता है सास्तर विरुद ग्यान से इसलिए उस परमात्मा के पैसानने में हम गल्ती कर जाते हैं श्री रामान जी को जो परमात्मा मिले उनके मन की बात बताई तब रामान जी ने देखा कहा मन की पूजा तुम लखी मुक्टमाल परवेश और ग्रीब दासगती कौन लख है तरह कौन वरन क्या भेश तब श्री रामान जी ने कहा था कहे परमात्मा आपने मेरे उपर मेहर कर दी कि मैंने आपको जान लिया कि आप परभू है परन्तु आपकी सथीती से आम जन साधारन मेरे जैसा कैसे प्रिचित हो सकता है आप किस तो वरन में अर्थात जुलाहे जाती में और एक बालक रूप बनाए खड़े हो आपको कैसे पैचान सकते हैं तब प्रमात्मा ने कहा था मेरे को पैचान ना बहुत ही आसान है मेरे ज्ञान को सुनो और मेरे सत्वान को देखो जहां तो फिर वो मेरी महिमा से प्रिचित हो जाओगे पुन्यात्मा जैसे हम परसंद करते हैं के बिर्मा विश्णु महेश इनकी पूजा तिनो गुनो रजगुन बिर्मा सद्गुन विश्णु तमगुन सिवजी की पूजा गीता जह नमबर साथ मंत्र बारा से पंद्रा और बीस से तैईस में बिलकुल मना किया है तो कुछ पर्संद कुछ विक्ती जो भावक होते हैं यो पर्संद करते हैं कि ये बात आप कैसे कह रहे हो श्री किरसन और विश्णु अर्थात विश्णु जी भगवان नहीं थे ये कोई सकती नहीं रखते फिर वो धरन देते हैं कि जैसे श्री किरसन रूप में आए श्री विश्णो जी ने राजा मोर्धोज के पुत्तर को आरे से जिरुआ कर पुनर जिवित कर दिया था आप कैसे कह सकते है आप कैसे कहते हो कि श्री किरसन भगवान नहीं थे उनके लिए प्रमान दिया जाता है कि हम यह नहीं कहते कि यह भगवान नहीं है यह प्रभू नहीं है यह सहाब नहीं है ऐसा नहीं है क्योंकि अभी तक हम प्रमात्मा की प्रिबासा से भी प्रिचित नहीं हो पाए है परभू की परिभासा से भी हम प्रेचित नहीं है जिस कारण से हमारे मन में संकाओं के धेर बन जाते हैं जब तत्व ग्यान सामने आता है जैसे एक तैसिलदार साहब होता है एक SDM भी साहब होता है डिप्टी कमिशनर DC भी साहब होता है कमिशनर भी साहब होता है मंत्री को भी साहब कहते हैं मुख्य मंत्री भी साहब ही कहलाता है और परधान मंत्री साहब राष्टरपती साहब ये सभी साहब हैं सभी स्वामी हैं सभी अपने अपने विभाग के अक्षेतर के ये पर्भू है इन पर्भू के इन भगवानों की अक्षमता में दिन रात का अंतर होता चला जाता है ठीक इसी परकारी सद्यात्मी ग्यान को समझने के दिए हमने इन उधारनों का सही होग लेना होगा कि तीन विभागों एक बर्मांड में जैसे एक प्रांट में मंत्री होते हैं तो मंत्री की पावर होती है मंत्री भी साहब होता है उसकी भी कुछ सक्ती है लेकिन वो सर्वे सक्ती मान नहीं होता एक प्रांट का मंत्री पावर रखता है उसमें शक्ती होती है लेकिन वो सर्वे सक्ती मान नहीं है आप जी ने जैसे ऐसे मान रखा है कि जैसे प्रांट के मंत्री को या आपने राश्टर पती और परधान मंत्री की महिमा मान रखी है कि यही परधान मंत्री है यही राश्टर पती है यही सारे देश का मालिक है ये आपका सिद्धान्त ये आपकी छूरी रोग है गल्थ है आप एक तरफ तो कहते हैं कि रजगुन बर्माजी सत्गुन विसनों जी तमगुन शिवजी तीन लोग के वगवान है और फिर कहते हो कि ये सारे लोकों के वगवान है ये सारी सुरिष्टी के रचनहार है ये साथ के मालिक है नहीं एक ब्रमांड एक प्रांट समझिए 21 ब्रमांड जोती नरंदन ब्रहम के लोक हैं सथान हैं देश हैं यानि परदेश हैं और इसका जो 21 ब्रमांड मिला करके एक देश बनता है जैसे हमारे हिंदुस्तान में नाना बहुत से प्रांट हैं उन प्रान्तों को मिला करके एक देश पंता है तो एक प्रान्त में अर्थात एक ब्रम्हंड के अंदर रजगुन विभाग के ब्रमाजी स्वामी है सत्गुन विभाग के श्री विश्णुजी स्वामी है प्रभु है, राम है, मालिक है सहाब है और तमगुन विभाग के श्री शिव जी महेश जी यानि स्वामी है मंत्री है मालिक है ये सर्वसक्ति मान नहीं है इनकी अपनी पावर कुछ हैं लेकिन ये राष्टरपती वाली और प्रधान मंत्री वाली सक्ति नहीं रखते आप यही उल्ड कह रहे हैं पिस इसी का निर्न नहीं है हमने ये नहीं का कि अगर माविशनो महेश कुछ सक्ति नहीं रखते या ये स्वामी नहीं है प्रभू नहीं है ये कहा कि तुम इसको इनको पूर्ण प्रमात्मा कहते हूं सरवशक्तिमान कहते हूं अजर अमर कहते हूं ये सिद्धान ताप का उचित नहीं है भगवानों की छोरी में इन भगवानों के जीवन हिस्टरी में इनकी जीवन कहानी में जीवन कथा में लिखा है ये सविमस विकार करते हैं ये सिद्धानता आपका गलत है सिर्फ इतना ही बताया हमने अब जैसे स्री किर्शन जी ने अरजुन का भर्म तोड़ने के लिए अरजुन के मन में एक भावना पैदा होगी थी कि प्रगु मैं आपका बहुती निकटतम मित्तर और सेवक हूँ उसके मन में यही बात आगी थी कि वेरे जैसा सरधालू सेवक आपका नहीं हो सकता तो उस बर्म को तोड़ने के लिए कि मैं आपका सब सरवत्तम भगत हूँ स्री किर्शन जी ने अरजुन को साथ लेकर के राजा मोर्दोज के घर पहुँच कर उन से कहा कि हमारे साथ एक सेर है एक सेर बना लिया अपनी मायत है और दोनों उन्हें वशादू का रूपदारन कर लिया है राजा मोर्दोज अपने लड़के का राज तिलक करने जा रहा था उसी उपलक्स में बहुत से विक्ति कठे हुए थे बगवान श्री किरसंजे ने जाकर कहा कि मोर्दोज हमारा सेर है इसको भोजन आहर कराईए हम पीछे आहर करेंगे मोर्दोज ने प्रारतना की थी प्रभू आहर की जिए परसाद पाईयो भोजन की जिए उन्हें कहा था पहले हमारे सेर का भोजन कराओ बाद में हम आहर करेंगे और सुन लेना ये हमारा सेर पसु पक्सी का मास नहीं खाता ये तो मनुष्य का मास खाता है और और सुन ले कहीं किसी पल्लेदार नपकड़ लाओ उसका मास नहीं खाएगा तेरे घर के सदस्य का ही मास खाएगा मौर्धवज राजा करबद होकर कहने लगा जो आप किया गया पर भू ऐसा ही होगा क्योंकि उसमें संतों का सतकार बहुत किया जाता था क्योंकि सादू-संत कुछ सक्ती उप्ट होते थे वो जो वचन कहे देते थे उनके वचन पार हो जाया करते थे इस आधार से उन्होंने संत की उनको संत मान करके और परते काग्या का पालन किया तो वो तीनों इकठे होकर के एक लड़का तामर्द्वज और मौर्दवज की पत्नी तीनों इकठे होके सलह करने लगे कि महतमा जी का अदेश है कि उनका सेर एक मनुस का आहर करेगा तो तीनों बतलाने लगे राजा ने कहा कि लड़के का राज तिलक कर देते है मेरा काम पूरन हुआ तुम मा बेटा अपना सासन करना राज समालना और मैं आहर बन जाता हूँ सेर का आब उसकी पत्नी ने कहा कि देखो जी मैं पती भरता पत्नी हो और पती भरता पत्नी से पहले यदि पती की मरत्यु होती है तो मुझे कलंक लगेगा मैं नहीं जी सकूगी और मेरा काम था तुम्हारा वंस चलाना वो काम मेरा पूरा हो चुका है और तुम पिता पुतर सासन करो बच्चा है इसको राज का पता नहीं राज काज के काम का आप इसके गाइड करते रहना आप दोनों राज करो और मैं सेर का आहर बनू भी अब तामर दोज लड़का सुन रहा था कि माता पिता का बहुत ज़्यादा रन होता है अभी तक तो आपने मेरी प्रवर्स की है और मैंने आपकी कोई सेवा नहीं कर पाया मेरे उपर ये पित्तर रन बना रहेगा मैं आप रज़ करो और मैं सेर का आहर बनूगा अब तिन्नों मैया बात उलजगी तिन्नों अपनी अपनी जिद पर अड़ गए उदर से स्री किरसंजी ने कहा था कि भाई जो आज मेरे सेर का आहर बनेगा वो सोड़क चला जाएगा अब उन्यात्माओं कहते हैं बेराग नाम है ट्याग का बाई पांच पचीस सो माही बेराग नाम है ट्याग का इन पांच पचीस सो माही ये काम, करोद, मो, लोब, एंकार और ये पचीस फरकेरती जो हमारे उपर दबाव डाल रही हैं कहते हैं इन ही मैं रह करके वेराग करे कैसा वेराग करे लोब काम करोद मो लोब करे तो ऐसा करे अब लालत करे तो ऐसा करे बेएमना करे तो ऐसा करे कैसा करे कि मुर्धोस ये सोच रहा है कि मेरा बुड़ा पागया मरना एक दिन है यह अर इतना बढ़ी आउसर कब मिलेगा सुरक जाओंगा और बैठ गया सूथ तो वो जनू लालच के जाए कि मेरा नमबर आजाज मैं मरूँ सेर काहर पन और सुरक जाओं यही लालच राणी के मन में अगवाई कद कद सूथ बैठे सुरक में क्या पता बाद में जाओंगा ना जाओंगा रिपतसीर दीटकट बने यही लालच फिर उसने लड़के को था तीनों के मन में यही लोब था अब कहते हैं लोब करें लोब को रखो पर सुथरा करो परमात्मा के नाम का करो दान का करो बगती का लोब लालच करो इन कहते हैं तब तिनों आकर के उन संतों के पास दोनों संत रूप में बैठे थे लाल कपड़े पहन के मौर दोज कहता है जी मैं आपके समर्पन हूँ मेरा सीष ले लिजिए रानी कहते है नई जी یہ मेरे पति है और मेरा काम पूरा हुआ मैं पती बरता पत्मी हूँ मेरे से पहले ये नहीं जा सकते आप मेरा सीष ले जिए अब लड़का कहता है कि देखो मातमा जी ये मेरे माता पिता है मैंने इनकी कुछ सेवा की नहीं ये तो वैसे जिद कर रहे हैं और आप मेरा सिसली जी तब श्रीकिर्शन जी कहने लगे आप मैं फैसला करता हूं तुमसे नहीं हो रहा है कहां जी आप कर दो आपकी बात फाइनल होगी कहने लगया भाई लड़के को अरपन कर दो और सुनो तुम दोनों इसके सिर पे आरा चलाओ बीचों बीच काट देना अक अच्छा जी इसलिए काटना है कि जो दाया अंग है इसको इस सिर खाएगा बाएं को नहीं खाएगा इसको रेजेक्ट एक तरु डाल अब जब वो दोनों आगया पाकर के मोर तामर दोज ने सनान किया और बैठ लिया माता पिता सिर प्यारा धरकर और उसको चीरने लगे तब तामर तामर दोज को ये बात याद आगी कि मैं कितना पापी हूं हो सकता है मेरा मैं सवच नहीं हूं पूरन रूप से इसलिए मेर आदा ही सरीड प्रियोग आया हो सकता है मैं सुर्ग ना जा सकूँ ये मैं कितना नीच आत्मा होंगा बगवान ने सादू जी ने मेरे आदे ही सरीड को सिवकार किया इसलिए मैं पूरन पाक नहीं हूं पवीतर नहीं हूं नहीं कहकर आख्याम पानी आगया रोन लग गया और तब तक आरा आदे सिर को चीर चुका तब मौर्दवज ने कहा श्री करशन रूप में बिरा श्री करशन जी ने सादो रूप में कहा वाई अमने लेते ये भेंट तुम्हारी है यो बेटा तर रो पढ़ा तेरा हमने कहा था कि आखो मासू ने आने से इदर तुम्हारे अंदर मेरते रोगी तो तुम सुरुक भी नहीं जाओगे और नहीं ये से रहार करेगा तो इस लड़के कहा राजपाट की कोई मन में लोग लाल पैक यह नहीं है मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मैं इतना पापी हों कि मेरा आदाई शिरीर काम आ रहा है कि इतना कहें कि वो लड़का प्राण जागिया और संथ जी उठकर चल पड़े कि ना वही तुम तो रो पड़े तुम्हारे तुम्हारे सची सरदासे नहीं दिया तो अंतरियामी है, बालक था, होगी होगी गलती, आप मुझे चीर लो, मुझे समर्पन कर दो, मैं बिलकुल तयार हूँ, बिलकुल, कुछ भी मन में संका नहीं है, ना कोई लोब लालच है, रानी कहती है, ने जी मेरा सीस ले लो, और आप जाओ ना हमारे दोवार से ही, खाल सद्टके के श्री से निकाल कर वगवान स्री किरसे नोशे जीवित कर दिया, और कहा मांग मुझे मौर्दज मांग तुझे मैं योम पती कर हूँ, पूरी पिर्चुई का राज दे देता हूँ, तो उस ग्यानी मौर्दहोज ने, कहते हैं मांग ते ये चीज दे हैं नहीं, पर वो मुझे दीजे बगती और भाव सदा संतन परवानी मुझे तो भाव बगती देजे फगवान और परमात्मा कि मैं भगती कर सको तो पुनात्मा मौर धरुज के पूतर तामद धरुज को फगवान ने जीवित कर दिया श्री कर समझे जीड़े अब ये इतना इतनी सकती युक्त हैं ये कि इस कटे हुए शरीर को ये जोड सकते हैं निसान भी नहीं होगा लेकिन ये आयू नहीं बढ़ा सकते ये किये हुए करम में कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकते प्रारद को चैंज नहीं कर सकते इसका प्रतेक्स पर्मान है कि जब सुब्धरा पूत्र अर्था श्री करसंदी के सगे भांजे अर्जुन का लड़का माभारत के युद्ध में चक्कर वेहु में मर्ट्यू को प्राफ्थ हो जाता है श्री करसंदी उनको जीवित नहीं कर सके क्योंकि उसके प्राहरत में उसका सेस जीवन में ही था सुब्धरा रो रही थी पाच्चों पांडों टक्कर मार रहे थे उनका कुल नास हो रहा था और श्री करसंदी रो रहा था अपनी बेहन को से कॉली में अब दोनुों बेनड भाई चिपट लिपट कर रो रहे थे टक कर मार रहे थे किर्षन भी रो रहा था जीत नहीं कर सका क्योंग नहीं कर सका क्योंगि selग को अभी मेंनों जी की आई-उसेस नहीं थे अपने आत्मां कहते हैं गोवरदन किर्षन गिरी हानुमन्त तुम कहते हो सेशनाग सब सिर्ष्टी उठार्या इनम कौन भगवन्त काटे बंधन विपत में कठिन कियो संगरामें चिन और ये नरप्राणिया वो गुरुडबडा अकिराम लंका पाट समुन्दर पाट लंका गयो सीता को भरतार अगस्तर सीन वसारे पी लिये इनम कौन करतार कितनी प्यारी व्यक्षा की है प्रभु ने तुलनात्मत तरिके से प्रशन किया है कि यदि तुम एक गोवर्दन उठाने मातर से स्रीकर्शन को भगवान मानते हो तो दुरुनागनी प्रवत को हनुमान जी उठा कर लाए थे और तुम्हारी दंत कता कहती है कि सेसनाग ने सारी प्रथियों को भी प्रमंड को उठा रखा है सब लोकों को सिर पे रखा हुआ है और स्रीकर्शन जी ने तो प्रथवी परसे एक टुकड़ा पहाड का उठा तो इन में स्रीकर्शन को भगवान कैसे माना उससे इस नाग को क्यो नहीं माना तो क्या उस पहाड उठाने मातर से ही उसको पगवान की संग्या माफ ले रहे हो फिर कहते हैं कि जब युद हो रहा था और एक नाग फांस नाम का एक संस्तर छोड़ दिया था जिससे सभी सेनाभी और स्रीराम चंदर और लक्षमन समेथ ऐसे साओधान होकर खड़े हुआ को और उन नागों ने सब के नाग लिपट गए थे और उनको ऐसे जकट दिया था कि विलकुल हेल्पलेस हो गए थे विवस खड़े थे सभी सेनाभी श्रीराम चंदर भी उसमें गरुड को याद किया श्रीराम चंदर जी ने गरुड देव ने आकर के और सभी नागों को मारा काट्या खाया जो भगवान बंधन मुक्त होए श्रीराम का बंध राम की बंधन और गरुड ने काटे तो कहते हैं बिन्यों बताओ वो गरूड बड़ा है कि तुम्हारा राम बड़ा जो विवस्वा खड़ा था अब कहते हैं तुम इस कारण से ही राम सिरी राम को बगवान मानते हो कि लंका के उपर प्रूद पर जल के शमूदर के उपर पुल बना दिया था अरे पुल भी किस ने बना था वो तो बाद की बाते हैं कैसे बना था कहते हैं अगस्त नाम के रिशी तुम ही बताते हो तुमारी कथा के उसने एक गूट में सभी समूदरों को सुखा दिया था पी लिया था तो इन महां बगवान कौन सा हुआ अब तुमने माना है के स्री किर्शन जी ने अर्थात विश्णो जी ने तामर धुज राजा के पोतर तामर धुज को आरे से चिर्वा कर मर्टू के प्राप्थ हुए को जीवित कर दिया किवली सी मातर से प्रभू मान लिया अब सुनाते हैं उस पर्मपिता प्रमात्मा कबीर प्रमेश्वर के दुआरा ऐसी ही लीला जो छुपा दी गई जो लाल के महिमा को दबा रखा था इस लाल को कूडे में डाल रखा था वो कथा आपको सुनाते हैं एक समय कबीर प्रमात्मा राजा सिकंदर लोधी के साथ कासी से और दिल्ली आ रहे थे जैसा कि आपने पुर्व सत्संगों में सुना है कि कबीर प्रमेश्वर ने सिरी रामा नंजी का दौसिस रामा नंजी का सिस शिर गर्दन सिकंदर लोधी ने अपनी तलवार से काट दी थी उसको जीविद कर दिया था एक तो प्रमान यही हो गया इसके पैरलल जो आपने अभी स्रीकर्शन जी की महिमास के अंदर सुना है उसके बाद सिकंदर लोधी के जलन के रोग को जो ऐसाध्य रोग था और जिसके बारे में यह कह दिया गया था सभी मौलवे और काजियों और सबस्पीरों और संतों हिंदू दर्म के संतों के दोर अब यह कह दिया गया था कि राजा यह तेरे भग्य में अर्था प्रहरद में लिखा है इसको चैंज नहीं किया जा सकता यह रोग तुझे भोगना ही पड़ेगा उस प्रहरद के करम को भी प्रमात्मा कबीर जी ने अपने आसिरवाद मातर से ठीक कर दिया था और फिर नाम दिया उस प्रम प्यारी आत्मा को सिकंदर लोदी को सस्थ बनाया मा साग टैना त्यलबद है विदना लखे जो लेख और साचा सत्गुर मेट कर उप्रमार दे मेखो यार साथ पूर्ण रुप से कलोज कर दे उस चैप्टर को ही जो तेरे प्रहरद का आपको दुखदाई होना था अब दूसरा उधार्ण देते हैं वो तो यह हो सकता है कि रामानंद की आईयो सेस होगी इसलिए कबीर जी ने जीविच कर दिया यह तो उसी के पैरलल हो गया अब इससे भिन्द बताते है जब रस्ते में सिकंदर लोधी कबीर जी को प्रार्चना करके दिल्ली ला रहे थे और यह सोच रहा था सिकंदर लोधी के ऐसे महापुरुष के विचारों को दिल्ली के लोग सुनेंगे हिंदू और मुस्लमानों का जो आपस में बहर भाव यह समाप्त हो जाएगा क्योंकि इनका बहुत निर्मल ग्यान है और यह सब को एक करने वाला है उदर से सिकंदर लोधी का एक पीर धार्मिक गुरू जो इंटरनेशनल लेवल का यानि गुरू था हिंदुस्तान का पूरे गुसलमान धर्म के लोग उसकी आग्या का पालन करते थे सेख सेख तकी तो वो भी उनके साथ कासी गा हुआ था जब उस सेख तकी ने ये देखा के सिकंदर लोधी राज़ा का जो लगाओ है इस कबीर में अधिक हो गया है और तेरी महिमा अब कम हो जागी इस इर्षा वस शेख तकी अंदर से अंदर परमात्मा कबीर जी से इर्षा करने लगा रस्ते में जब आ रहे थे हाथियों पर चल रहे थे कुछ गोडे सवार थे हजारों की संख्या में सैनिक थे पूरा लसकर चल रहा था रात्री के समय एक दरिया पर पड़ाओ डाला रात्री को वहां रुके अलग अलग टेंट लग गए सुबह जब हुआ तो सिकंदर लोधी सेख तकी के चरन लेने के लिए गया क्योंकि उनका धार में गुरू था सिकंदर लोधी जाने था कि आज इसका कोई मरोड़ी लागी कोई बात क्या चाहता है इसे पूछ लेता हूँ करबद होकर सिकंदर लोधी दिल्ली के बाद साने कहा पीर जी मुझसे क्या गलती होगी आप मुझसे रुस्ट क्यों है कहने लगे तुझे जो मिल गया ना एक गुरू और तुझे मेरी क्या हो सकता है अब तो तुझे वो कभीर कभीर दिखाई देता है अब सेक तक ही नहीं दिखाई देता है राजा ने कहा ऐसा कोई ऐसी कोई बात नहीं है आप से मेरा उतना ही लगाओ है लेकिन जिस विक्ती ने मुझे जीवन दान दिया और जिस विक्ती ने मेरे सामने जिस मापरुस ने मेरे सामने मेरे हाथ से कतल किया हुआ जीवित कर दिया तो मेरे जैसा दुस्ट नहीं जो मैं इसको अल्ला या खुदा या मैं तो इसको ना दून इनको पर्भू ना मानू अच्छा इसने मुर्दा जिन्दा कर दिया हाँ जी कर दिया मेरे सामने कर दिया कहने गा मैं जब मानूंगा इस कभीर को कि इसमें कुछ सक्ती है मेरे सामने कोई मुर्दा जीवित करे और नहीं तो सिकंदर लोधी में जाकर के दिली में सभी मुस्लमानों को बता दूँगा कि राजा काफर हो जा है उसने एक हिंदू से उपदेश ले लिया अब राजा लोगों की इतनी जड़ होती है इतनी आई बेस होसा है इनका इतना गबरा जाते हैं कि पबलिक तरे खलाब हो जागी तेरा राज चला जाएगा तो गबरा जाएगा तब सिकंदर लोधी मू लटका लिया गोया तो बात बगाड़ेगा यह पका है अठी वापस आया तो परमातमा के पास आये कबीर जी के पास जो अपने टेंट में ही रखा हुआ था अधर से और करबत होकर बैठ गया परभू और मायूस होकर बैठ गया तो परमेश्वर ने पूछा कि एक राजा क्या बात है आज आपका चेहरे पर रोनक नहीं है कोई राजकाज में स्यानती तो है तो और सिकंदर लोधी ने कहा कि परभू आपके होते राजकाज में क्या हो सकता है लेकिन एक यह जब मारा दार में गुरू है यो मेरा सिर्का दर्द है यो ना उल्टा लिया पड़ता ना सुल्टा ये मुझे से रुष्ट हो गया है परमात्मा ने पूछा कि क्या कारण है किस कारण से रुष्ट हो गया इसको भई मना ले और दे दे दस रपिये फालतू पीर प्यारा गईतना है बेहों तो याग रह ये कहता है कि यदि तुने कबीर, आप जी के बारे में कहORA है कि यदि इसमें को सक्ती तुम्हें अपनी आँखों देख कर मानूंगा और नहीं तो सब मुसल्मयनों को कह दूंगा कि राजा ने धरम चेंज कर लिया ये करा के मैं कहे दूंगा कि वो कबीर का सस्वर गया है और वो भोले लोग इसकी बहुत मानते हैं इसको अल्हा का नुमाइंदा तक मानते हैं हर आग्या का पालन करते हैं पर वो मेरा राज्ज नहीं रहेगा तब प्रमात्माने कहा कि कह दे बाई शिकंदर लो धी कह दे इससे एक तकीन है कि ढूंड ला कोई मुर्दा इसकी या भी फड़क काड़ दू तो शिकंदर लो धी को तो पता था जब सामने कर रखे ऐसे लीला उसको तो चिंता थी नहीं कि जब सत्कुर ने कह दी ये बात तो फाइनल होगी जयान बचिए राज बचा तो जाकर कहने लगा शेक जी कोई मुर्दा ढूंड लिया हो कबीर जी कहते हैं उसको तेरे सामने जिन्दा कर दूँगा कहने लिगा अमें कहां से लाऊ हो मुर्दा ढूंड कर कभी देखेंगे कभी कोई बात होगी जब कोई ऐसे कोई मुर्दा होगा कोई मर्टू किसी की होगी जब पूछूंगा इससे क्योंकि वो मर्टू नेच्रल डेथ होगी तो वो प्रारव्द पूरा हो चुक्या होगा परमातमान के देर लगए इस परमपता कभीर परमेश्वर को केते के कर देख पल में उसी समय देखते हैं सिकंदर लोदी बाहर आया और बाकी कुछ सनान कर रहे थे दरिया में सैनी कुनों ने देखा के कम से कम आधा किलोमेटर दूर से देखा के दरिया में एक 12-13 वरस की आयो के बच्चे का सव बहता हुआ आ रहा है और उस सव को वो मर्ट्यू को प्राप्ट हो चुका था उसका प्रार्व सेस नहीं था और कुछ ऐसे ऐसा समाज है वो ने तो मुर्दे को जलाता है ने दफनाता है जमीन में भी नहीं गाड़ता है वो जल परभा कर देते हैं मर्ट्यू होने के उपरां तो सर्दासे जैसे हम अपना मुर्दे को सभा करते हैं जलाते हैं तो वो जल परभा कर देते हैं सब कुल के प्रिवार मिलकर उसके नीचे एक बीडा सा बना देते हैं फलोटिंग एक ऐसा बना देते हैं तैरने वाला किसी लकडियों का या बाजरे बुजरे की जवार की पूलियों का ऐसे एक नीचे पलेट फारूंसा बना गार थी उसका उपर आदर से लुटा कर उपर कपड़ा बांद कर और उसको जल परभा कर देते हैं वो सोचते हैं कि इ जिवजन दूखा करके दूआ देंगे तो वो लड़का बैता हुआ आ रहा था जिसका प्राहरब्द समाब्थ हो चुका था तो सब ने का जी वो एक मुर्दा आ रहा है तब शिकंद लोदी खुस हो गया कि देखो वो आ रहा है मुर्दा तो सेक तकी भी बुला लिया कि आ तो सबी ने कहा ठीक है पीर जी आप भी कोशिस करो आप से नहीं होगा तो फिर यही तब ही तो फैंसला होगा थारी सक्ती का दोनों कोशिस करोगे शेक तकी ने भी अपने जनतर मंतर सुरू किये तब तक वो मुर्दा बैता हुआ काफी दूर चला गया लगवग दो फर ल नयामत के समय जीवित होंगे अब थोड़ी होते हैं यह जूट बोलता है यह चाहता था कि मैं ऐसे ऐसे अपना कोशिस करूँ तब तक यह मुर्दा चला जा कवीर के सिर से बलाट ले यह भी नहीं कर सकता यह जूट बोलता है तब परमात्वा ने कहा कि सांत हो जाई यह प सब बैता हुआ डाउन सट्रीम में नीचे की तरफ वहां से परमात्मा ने संकेत किया ऐसे हाथ कर दिया वापिस तो वो मुर्दा जैसे मसीन वाली जो नौका चलती है मोटर वाली इस परकार अब सट्रीम में पानी के विपरित परभाव की तरफ ऐसे चल पड़ा जैसे उपर यह का यह सठिर है तब परमात्मा ने कहा है जीवात्मा जहां भी है इस सव शरीर में पर्वेस कर और कवीर हुकम से बाहर आजा अब जहां अल्लाहु अक्वर का हुकम हो जो कहते हैं इसमें फजाइले आमाल नाम की एक बुक है मुसलमान भाईयों की उसमें लिखा ह कि ये कबीर अल्हा कबीर जो है ये ऐसा कलमा है ऐसा मंत्र है कि इसके इसके उचारन करने से आसमान भी के रस्ते फट जाते हैं सब आसमान खुलते से ले जाते है तो उसी समय वो जीवातमा जहां भी जिस चूनी में जाना था उसकी त्यारी धर्मराज के दरवार में हो रही थी वहां से परमातमा के आदेश से तुरन तो जीवातमा वापस आई और लड़के में परवेश की सव मां परवेश किया और वो स्रीर ऐसे ऐसे कमपन करने लगा वो लड़का जीवी थो करके बाहर आया आते ही कबीर परमेश्वर को डंडवत पर नाम किया बो बंदी सेक्तकी से कहा सिकंदर लोधी ने कि देखो पीर जी मैं कोई गल्त नहीं कह रहा था सेक्तकी कहने लगा ये जादूगर है जादूगर ये लड़का सद्मे में था ये मर्या नहीं था हैं ये तो जादूगर है आम आदमी कर दे इस तरह की बाते हैं मैं नहीं मानता इस बात आप पुन्यात्माओं के जिस से लिला के कारण स्री किर्शन और विश्मु जी को अपने परभू माना हुआ था कि मौर्ध हुज के लड़के तामर्ध हुज को जीविद करने मातर से परभू मान लिया था तो वो परमान रामान अंजी की गरदन काटी शेक शेकंद लोजी ने सेकड़ों की संख्या के सामने और उसको फिर परभू ने जीविद किया और इस बच्चे का प्रारभ नहीं था और फिर भी परमात माने से जीविद किया लेकिन जो कहता है ना ना माननो उसके आगज़े करदन काईट कजर दे अद्मी मानना ना क схटे मानने वारे तो एक के दौसं केत में मानजाते एक यो दो दारण को सत्मान लेते फिर भी प्रमात्मान अपनी समर्थवता का प्रमान देना था तो वो लड़का जो जीवित हुआ तो सभी उपस्तिस सैनिकां और राजा ने और सभी ने कहा कि आपने कमाल कर दिया कबीर देवा आपने कमाल कर दिया उस बच्चे का नाम कमाल रख दिया है और उसको अपने पूतर के तुल अपना सिस बना कर अपने साथ रखा पर पूले उसके बाद क्या होता है एक दिन कमाल के मनमे कुछ वरसों के बाद जब हो लिया बीस बाइस वरस का उसके मनमे बहुत ज़्यादा अभमान हो गया और अच्छी जो परमात्मा सिक्सा देते थे सटसंग करते थे वो उसने भी याद कर लिये और अन्य संगत में जाके वो कहने लो यह सटसंग शुनान लाए गया और एक दिन परमात्मा तो अंत्रिया में थे अब उसको और यह कहने लगा कि मैं गुरुदेव की जो सेवा करता हूं कोई ने कर सकता क्योंकि गुरुझी गे साथ रहते थे पुत्तर्तूल रखते थे उनको इसाथ में सिस भी के रूप में क्योंकि और तो उसका कोई था ने साथ ही रखना पड़ता था और वो सेवा भी फिर वो एक रहेगा जो साथ रहेगा प्रमात्मा की गुरुदेव की और नादान ने ये ना सुची तेरे पर रह्म करया है मालक ने मेरक रखी तुझे ये सेवा मिली हुई है तो यही मार खाता है ये प्राणी उसको अभी मान हो गया तो कहने लगया मैं जो सेवा करता हूँ कोई नहीं कर सकता गुरुदी की तो ये बरह्म तोटी प्रमात्मा को पता सला इस बात का तो उन्हों ने देखा कि कमाल कहता है मेरे जैसा सेवक और भग्त सरदा मेरे जैसा समर्पन प्रभु के लिए कोई नहीं कर सकता ये कैन की बाते हैं उसके वो फड़क निकालने के लिए प्रमात्मा ने वो भर्म तोड़ने के लिए जैसा की अर्दुन का भर्म तोड़ने क दियो श्री कर्शन जी ने लीला की थी यही लीला प्रभू कबीर जी करते हैं अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880-541